प्रिय साथियों नमस्कार। Guruji RP Sheoran के चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है और आज मैं पुनः आपके समक्ष प्रस्तुत हूं आरोही स्कूल रिक्रूटमेंट से संबंधित एक सूचना लेकर। हमारे बहुत से साथी जो निरंतर प्रयत्न कर रहे हैं, उन्होंने हमें अवगत करवाया कि एजुकेशन मिनिस्टर के पास भी उन्होंने फ़ोन किए हैं और उन्होंने आश्वासन दिया है कि जैसे ही कोरोना ख़त्म होगा इस विषय में जो है हम जल्द ही कदम उठाएंगे। आप जानते हैं कि सरकार ने अभी राज्यसभा में इस मुद्दे का सामना किया है जो उठाया गया था कि ये जो भर्ती प्रक्रिया है इससे विद्यालयों का भी और प्रतीक्षारत जो कैंडिडेट हैं वो भी कितना खामियाजा इससे उठा रहे हैं। उससे भी पहले एक ग्रुप बना करके बहुत से साथियों ने जो है ट्वीट किया था पूरे दिन भर और एक बाढ़ सी आ गई थी। तो ऐसा नहीं है कि सरकार इसके बारे में कुछ नहीं करना चाहती और वो इससे परिचित नहीं है। कई बार जो है डीएससी को यह अथॉरिटी दी गई कि रिजल्ट आप आगे इसमें कार्रवाई कर सकते हैं, परंतु फिर उस प्रक्रिया को बाधित किया गया। और कई बार ये भी हुआ कि स्कूलों में लेटर भेज करके यह भी पता किया गया कि स्टाफ कितना कम है। दो तीन बार ये रिपोर्ट ऊपर जा चुकी है, हलचल ज़रूर हुई है, लेकिन उसका जो है पूरी तरह से जो हम चाह रहे हैं वैसा उन्होंने अभी तक नहीं किया है। और बिना स्टाफ के आरोही मॉडल स्कूल ने जो खामियाजा भुगता है उसका रिजल्ट अभी देखो आपके सामने है कि जलोलपुर आरोही में नौवीं के सत्तर में से साठ विद्यार्थी फेल। नौवीं के जो स्कूल के अधीन परीक्षा होती है और प्रमोट की मांग को लेकर भी धरना। रतिया में है ये गांव जलोलपुर की आरोही मॉडल स्कूल में कक्षा नौवीं के सत्तर में से साठ बच्चे फेल हो गए। बच्चों को प्रमोट करने की मांग को लेकर आज अभिभावकों और खुद बच्चों ने फतेहाबाद के रतिया इलाके की एसडीएम कार्यालय के बाहर धरना दिया। बच्चों और उनके अभिभावकों का कहना था कि कोरोना काल में स्कूल के द्वारा ऑनलाइन शिक्षा दी जा रही है जो कि बच्चों की समझ में नहीं आ रही। इसी के चलते इतनी बड़ी संख्या में बच्चे फेल हुए हैं। अभिभावकों का कहना था कि जब इस संबंध में वह स्कूल में गए और अध्यापकों से बात की तो कोई भी संतुष्टिजनक जवाब नहीं मिला। इसके बाद अब मजबूर होकर उन्हें और बच्चों को धरने का सहारा लेना पड़ा है। अभिभावकों का कहना था कि जब सरकार कोरोना के चलते बोर्ड की परीक्षाएं रद्द कर रही हैं और बच्चों को अगली कक्षाओं में प्रमोट कर रही हैं तो उनके बच्चों को भी अगली कक्षाओं में प्रमोट किया जाए। अब बात सिर्फ ये नहीं है कि उनको प्रमोट किया जाए, वो तो खैर एक रूल के चलते होना ही है, परंतु जो ये सत्तर में से साठ विद्यार्थी फेल हो रहे हैं, कहीं ना कहीं इसके पीछे स्टाफ का ना होना और जो स्टाफ एडजस्ट किया गया है उसको पूरी तरह से सिलेबस के बारे में भी जो है ज्ञान नहीं है, क्योंकि एकदम से अगर कोई टीचर किसी नए लेसन को देखता है तो वो उसको जल्दी से निपटाने की सोचता है, न कि एक सिस्टमेटिक तरीके से लेसन प्लान बना करके उसका फिर वीकली प्लान बनाना, फिर जो है उसकी और क्रिएटिविटी करना, और जो पूरी तरह से एक सिस्टम होता है जो रेगुलर स्टाफ करता है, उस तरह का जो है इसमें एक नुकसान हुआ है बच्चों को भी और इस स्कूल शाखा को भी। तो अभी जो खबर निकल कर के ये आई है मिनिस्टर के हवाले से कि इसके बारे में जल्दी ही कोरोना ख़त्म होते ही एक्शन लिया जाएगा। हमने भी सरकार का पूरी तरह से सहयोग दिया, कोई ऐसा उग्र प्रदर्शन नहीं किया जिसके चलते जो है उन्हें भी आपत्ति हो कि ये लोग इतनी जो है शीघ्रता क्यों कर रहे हैं, या हमने किसी भी तरह का जो है ऐसा कार्य नहीं किया कि हम सरकार की आंखों में किरकरी बने। लेकिन फिर भी जो है गवर्नमेंट अब हमारे बारे में सोचने जा रही है और यह आश्वासन मिला है। जिन साथियों ने बात की थी उन्होंने यह सूचना दी कि सर वो अब जो है कोरोना के ख़त्म होते ही इसके बारे में सोचेंगे, और कई और विद्यालय ऐसे हैं जहां पर इस तरह की घटनाएं घट रही हैं। विद्यार्थी पूरी तरह से जो है वो हताश हो रखे हैं और एडमिशन जो है अब की बार जो हुए वो इन विद्यालयों में पिछले रिकॉर्ड के हिसाब से बहुत कम रहे, क्योंकि वो यह सोच रहे हैं कि कहीं इन विद्यालयों को बंद कर दिया जाएगा या फिर इन्हें संस्कृति मॉडल में जो है बनाया जाएगा। ठीक है, तो इस तरह की भी घटनाएं सामने आ रही हैं। तो सरकार जो है वो वास्तव में अब चिंतित है इस शाखा को बचाने के लिए। ये जल्द ही बची जो हमारी ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसको पूर्ण करेगी। तो प्यारे साथियों, आप कमेंट करिए, आपने भी अपने स्तर पर जो कुछ भी किया है उसको प्लीज़ आप कमेंट में शो करें ताकि हमारे साथी उसको पढ़ करके आशान्वित हों, क्योंकि नकारात्मक इस भर्ती में कुछ नहीं है, इसको रद्द नहीं किया जा सकता। यह रूल के मुताबिक पूरी तरह से खरी उतरी है, कोई इसमें गड़बड़ नहीं है, कोई इंटरव्यू वाला नहीं है। इसमें जो मेरिट बनेगा वही उन्हीं का सिलेक्शन होगा, कोई घपलेबाजी इसमें नहीं हो सकती, क्योंकि कोर्ट के दरवाजे हर किसी के लिए खुले हैं। तो आप निश्चिंत होकर के सिर्फ वेट कीजिए और अब शीघ्र ही इसके ऊपर जो है वह कदम उठाया जाएगा, आप निश्चिंत रहें।
हमारे चैनल को इतना समय देने के लिए धन्यवाद। और मैं भी आपका ही एक अंग हूँ, कोई बाहर से खबर नहीं दे रहा, मैं भी लगातार आपके साथ जो है संघर्ष कर रहा हूं और वेट कर रहा हूं। तो बने रहें नई सूचना के लिए और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको सूचना मिल जाए। धन्यवाद।